Hello my family YouTube channel, सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज आप लोगों के लिए मैं बिल्कुल न्यू एक bridal hair styling लेकर आया हूँ। इसके लिए मैंने रेडियल सेक्शन करा है ईयर टू ईयर और पीछे के बचे हुए बालों को मैं पोनीटेल कर रहा हूँ हाई में। उसके बाद मैंने फ्रंट में हेयर स्प्रे लगाया और इसमें मैंने क्रिम्पिंग कर रखा है। हेयर स्प्रे लगा के क्रिम्पिंग करा है और अब मैं टीका सेट कर रहा हूँ ब्राइड की। ये देखिए, जो मेरे टीके की चेन ना बहुत छोटी थी तो मैंने इसमें धागा बांधा हुआ है और पीछे मैंने बॉपिन से उसको लॉक कर दिया। ये देखिए यहाँ पे मैं, अब यहाँ पे मैं जो फ्रंट में मैंने क्रिम्पर किया था और रेडियल सेक्शन निकाला था, वहाँ पे मैं कर्ल्स बना रहा हूँ। जो मैं टोंग यूज़ कर रहा हूँ ना, ज़ीरो वाला कर रहा हूँ। जो कर्ल्स की साइज़ है ज़ीरो है। तो आप लोग भी अगर इस तरीके का हेयर स्टाइलिंग करना है तो ज़ीरो वाला ही यूज़ कर सकते हैं। मैंने फ्रंट में कर्ल्स बना रहा हूँ और अगर आप देखेंगे ना तो काफ़ी ब्यूटीफुल हेयर स्टाइलिंग होने वाला है आज का, बहुत सुंदर होने वाला है। तो लास्ट तक वॉच करिएगा वीडियो को। यहाँ पे जो कर्ल्स बना बना रहा हूँ ना मैं, वो सेक्शन बाय सेक्शन बनाने आपने। मेरे क्लाइंट को साइड पार्टीशन चाहिए तो मैं साइड पार्टीशन के हिसाब से बना रहा हूँ। यहाँ पे सेक्शन बाय सेक्शन पतले पतले लेके आपने ज़ीरो नंबर से कर्ल्स बनाना है। इनका फ्रंट देखेंगे ना, काफ़ी सुंदर होने वाला है आज का फ्रंट, बैक भी काफ़ी सुंदर होने वाला है। ये मेरा लास्ट कर्ल्स बन रहा है। मैंने जो भी मैंने फ्रंट में रेडियल सेक्शन छोड़ा हुआ था, उन सब में मैंने पतले पतले कर्ल्स बनाए हैं ज़ीरो नंबर टोंग से। तो आप भी ज़ीरो नंबर ही यूज़ करें अगर ऐसा लुक चाहिए तो। यहाँ पे इनका स्कैल्प नज़र आ रहा है, इसके लिए मैं यहाँ पे कलर यूज़ कर रहा हूँ लोरियर का, जो मैजिक वाला आता है। ये देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा इनका स्कैल्प नज़र आ रहा था, अब इनका स्कैल्प नज़र नहीं आएगा।
और मैंने यहाँ पे क्या किया है, डोनट लिया है, बीच से काट दिया उसको, हाफ डोनट को मैं यहाँ पे सेट कर रहा हूँ। और हल्की सी बैक कॉमिंग करके मैं डोनट शेप बनाने वाला हूँ यहाँ पे। ये देखिए मैं बैक कॉमिंग कर रहा हूँ और मैं इनकी जो मैंने डोनट लगाया था उसके ऊपर इनको सेट कर रहा हूँ। और जो भी मैंने कर्ल्स बनाया था फ्रंट में, उनको मैं इसके ऊपर सजा रहा हूँ। आपको हेयर स्टाइलिंग के अकॉर्डिंग कर्ल्स को सजाना है। जो मैंने फ्रंट में कर्ल्स किया है ना, इनको आप कम से कम पाँच से छः लुक क्रिएट कर सकते हैं। पाँच से छः लुक आप अपने माइंड के अंदर इमेज कीजिए ये आपको क्या लुक बनाना है, उसके अकॉर्डिंग आप इन बालों को सजा सकते हैं, बना सकते हैं, न्यू न्यू लुक दे सकते हैं। तो जो मैं लुक दे रहा हूँ वो मैं साइड पार्टीशन में दे रहा हूँ। तो मैंने क्या किया, बीच में थोड़ा सा हाई उठाने के लिए, दिखाने के लिए मैंने डोनट का यूज़ करा हुआ है। और सबसे पहले मैंने वहाँ पे कर्ल्स को सजाया, उसके बाद मैंने यहाँ पे साइड से होते हुए मैं इनको सजा रहा हूँ। क्लाइंट की जैसी रिक्वायरमेंट है वैसा आप इनको लुक दे सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, न्यू न्यू लुक बना सकते हैं। जो मैंने फ्रंट में आपको बताए हैं ना ज़ीरो नंबर से कर्ल्स करने का, इससे आप कम से कम पाँच से छः लुक क्रिएट कर सकते हैं। पाँच से छः लुक। लुक आप अपने माइंड में इमेज करना है जब मैं क्या-क्या कर सकता हूँ, क्या-क्या कर सकती हूँ। यहाँ पे काफ़ी अच्छा होने वाला है आज का हेयर स्टाइलिंग। ये देखिए, ये मेरा लास्ट है और मैं इनको बहुत अच्छे तरीके से सजाते हुए पीछे लेकर आ रहा हूँ। क्लाइंट का ऐसा ही डिमांड था, जो मेरी ब्राइड मेरे आगे बैठी हुई है उनको ऐसा ही चाहिए था कि मुझे साइड पार्टीशन कीजिए। ये देखिए कितना सुंदर नज़र आ रहा है। मेरा फ्रंट कंप्लीट हो चुका है। आप जैसा चाहें वैसा शेप दे सकते हैं फ्रंट में। ज़ीरो नंबर टोंग अगर यूज़ करते हैं तो।
कोई भी शेप दे सकते हैं। मेरे ब्राइड को साइड पार्टीशन चाहिए था तो मैं साइड पार्टीशन किया। आपको सेंटर चाहिए, सेंटर कीजिए। आपको पूरे बाल पीछे चाहिए, पीछे कीजिए। आपको मेसी चाहिए, मेसी कीजिए। ये देखिए मैं यहाँ पे डोनट सेट कर रहा हूँ। डोनट को बहुत मजबूती के साथ सेट करना है। एक डोनट के अंदर जाना चाहिए और एक स्कैल्प में जाना चाहिए। जो आप बॉब पिन यूज़ कर रहे हैं वो एक डोनट के अंदर, एक स्कैल्प के अंदर। उसके बाद जूरा पिन भी यूज़ करना है मजबूती के लिए। ये जो मेरा पोनीटेल का हेयर था, जो मैंने पोनीटेल किया था, जहाँ पे मैं डोनट फिट कर रहा हूँ, वहाँ पे बचे हुए बालों को आपने चोटी बनानी है उनकी। जो मैं चोटी बना रहा हूँ इनको इस डोनट के ऊपर सेट करना है। अगर आप लोगों को ये वीडियो समझ आ रही है, हाँ मुझे कुछ नया सीखने को मिल रहा है या मुझे कुछ नया मिल रहा है या मैं कुछ नया सीख रही हूँ, तो इन इस वीडियो को आप आगे किसी को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और अगर मेरी वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए मैं पीछे जो गुथ बनाया था उस डोनट के ऊपर फिट कर दिया। और मैं अब इसके ऊपर गजरा लगाने वाला हूँ। जो मैंने पीछे बेस बनाया था काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाया हूँ, बहुत मजबूती के साथ बनाया हूँ मैं। तो जब भी अगर आप इस तरीके का हेयर स्टाइलिंग बना रहे हैं या कहीं पे डोनट यूज़ कर रहे हैं तो डोनट को ना काफ़ी मजबूती के साथ लगाइए। मतलब बॉब पिन भी यूज करिए, जूरा पिन भी यूज़ करिए। इससे हमारा डोनट कभी हिलेगा नहीं और काफ़ी मजबूत बनेगा। ये देखिए मैं गजरा उस डोनट के ऊपर यूज़ कर रहा हूँ और जैसे जैसे मैं गजरे को राउंड कर रहा हूँ ना, हर जगह मैं जूरा पिन यूज़ कर रहा हूँ। इससे हमारा गजरा निकलेगा नहीं और काफ़ी मजबूती के साथ सेट हो जाएगा।
ये देखिए, जो मैं पीछे बेस बनाया था उसके ऊपर गजरा सेट कर रहा हूँ। तो ये हेयर स्टाइलिंग आप भी बना सकते हैं, बहुत आसान है बनाना, सिर्फ आपने टेक्निक को सीखना है। मैंने इसमें टेक्निक क्या किया है, सेक्शनिंग क्या किया है। कोई भी हेयर स्टाइलिंग यूज़ बनाने के लिए आप सबसे पहले ये देखिए उसमें हुआ क्या है, टेक्निक क्या है, सेक्शनिंग क्या है, शुरू कैसे करना है, एंड कैसे करना है। तो बहुत आसानी से बन सकता है अगर आप ये चार पांच बातें यूज़ करते हैं तो। हुआ क्या है, टेक्निक क्या है, सेक्शनिंग क्या है, शुरू कैसे करना है, एंड कैसे करना है। कोई सा भी हेयर स्टाइलिंग यूज़ कर, बना सकते हैं आप। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है गजरा लगाने के बाद। मैं यही बोलूँगा आप लोगों से, अगर न्यू न्यू हेयर स्टाइलिंग सीखना है तो आप सबको बताइए और सब जगह शेयर कीजिए। और एंड तक वीडियो देखने के लिए नमस्ते।